नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका 5G Duniya Study news channel के ऊपर। इस वीडियो में आपके लिए लेके आया हूँ NWDA भर्ती की जानकारी। जो रिक्रूटमेंट निकाला गया है, न्यू न्यू रिक्रूटमेंट, उसकी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। अब नेशनल वाटर जो डेवलपमेंट है Agency, उनके द्वारा भर्ती का नोटिफिकेशन है वो जारी कर दिया गया है। अब कौन इसके अंदर आवेदन कर सकता है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। वीडियो को आखिर तक देख लेना और पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक कर लेना अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो। इनके आवेदन है वो शुरू हो चुके हैं, यानी आज से 18 मार्च से इनके आवेदन है वो शुरू हो चुके हैं और आवेदन है वो ऑनलाइन रखे गए हैं। NWDA भर्ती के लिए आप आवेदन करना चाहते हैं तो इनके आवेदन ऑनलाइन रखे गए हैं और इनके फॉर्म है वो शुरू हो चुके हैं। इनके अंदर जो फॉर्म भरने के लिए जो भी स्टूडेंट आवेदन करना चाहता है उनके लिए योग्यता क्या रखी गई, आयु सीमा क्या रखी गई, एप्लीकेशन फीस क्या है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। वीडियो को आखिर तक देख लेना। चलते हैं हमारे स्क्रीन के ऊपर, वहाँ पर बताता हूँ पूरी जानकारी।
तो दोस्तों आ चुके हैं बोर्ड की स्क्रीन के ऊपर आप NWDA recruitment है उसकी जानकारी आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। जो न्यू भर्ती जारी की गई है, अब ये बोर्ड है, इस बोर्ड के द्वारा ये भर्ती जारी की गई है। जो National Water Development है उनके द्वारा ये भर्ती जारी की गई NWDA के द्वारा। इसके अंदर जो पोस्ट रखी गई है वरीय पद रखी गई, यानी अलग अलग यहाँ पे इसमें पद रखे गए हैं, उसके अनुसार योग्यता रखी गई है। आपको पूरी जानकारी इसमें बताने वाला हूँ, वीडियो को आखिर तक देख लेना। अब इसमें बात कर लेते हैं जो टोटल वैकेंसी है NWDA recruitment के लिए जो टोटल वैकेंसी निकाली गई है इसमें 40 पद रखे गए हैं। जॉब लोकेशन ऑल इंडिया का इन 40 पदों के लिए अप्लाई कर सकता है। ऑल इंडिया का जो भी स्टूडेंट है इन 40 पदों के लिए अप्लाई कर सकता है, जो टोटल वैकेंसी रखी गई है। अब इसमें जो इनके फॉर्म है वो कब से शुरू हो, यानी अप्लाई करने की जो डेट है इनके फॉर्म है वो 18 मार्च से शुरू हो गए हैं। 18 मार्च 2023 से इनके फॉर्म है वो शुरू हो चुके हैं NWDA भर्ती के। अब इसके अंदर जो लास्ट डेट है फॉर्म भरने की वो रखी गई है 17 अप्रैल तक आप आवेदन कर सकते हैं इस भर्ती के लिए। आगे इसमें बात कर लेते हैं, इसमें फॉर्म है वो फॉर्म भरेगा जो भी कैंडिडेट उनके लिए एप्लीकेशन फ़ीस है वो कितनी रखी गई है। अब यहाँ पे जो एप्लीकेशन फ़ीस देख रहे हैं आप, जनरल का स्टूडेंट है, ओबीसी या डब्ल्यू एस का स्टूडेंट है, उनके लिए आठ सौ नब्बे रुपये रखे गए हैं। बाकी एप्लीकेशन फ़ीस देख रहे हैं, S S T P W D candidate है उनके लिए पाँच सौ रुपये आवेदन फीस रखी गई है। अब इसमें जो पेमेंट है आपका ऑनलाइन माध्यम से किया जाएगा। तो इस प्रकार से ये एप्लीकेशन फ़ीस रखी गई, अलग अलग जो भी कैटेगरी है उनके अनुसार यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ीस रखी गई है। अब इसमें एज की बात कर लेते हैं, जो भी कैंडिडेट आवेदन करना चाहता है तो एज लिमिट कितनी रखी गई इस भर्ती के लिए, फॉर्म भरने के लिए। NWDA भर्ती के लिए आप आवेदन करना चाहते हैं तो आपकी उम्र है वो 18 वर्ष से लेकर अधिकतम 27 वर्ष होनी चाहिए, तभी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और आपकी भर्ती की आयु की गणना है, आपकी जो एज की गणना है वो 17 अप्रैल 2023 को आधार मानकर की जाएगी। इसके अलावा जो O B C, S S T, E W S आरक्षण वर्ग जो कैंडिडेट है उनको सरकार के द्वारा आयु सीमा में छूट दी जाएगी। एज लिमिट इस प्रकार से रखी गई NWDA भर्ती के लिए 18 से लेकर 27 ईयर के स्टूडेंट है वो अप्लाई कर सकता है। अब इसमें योग्यता की बात कर लेते हैं, योग्यता किस प्रकार से रखी गई। अब मैंने आपको वरीय पद बताया था, यहाँ पे जो योग्यता है अलग अलग यहाँ पे जो पद है उसके अनुसार रखी गई है। जो जूनियर अकाउंटेंट ऑफिसर है उनके लिए अलग है।
ड्राफ्ट्समैन है ग्रेड थर्ड उनके लिए अलग है, जूनियर इंजीनियरिंग है सिविल उनके लिए अलग है, अपर डिवीजन क्लर्क है यूडीसी उनके लिए अलग है, स्टेनोग्राफर ग्रेड सेकंड उनके लिए अलग है, लो डिवीजन क्लर्क है एलडीसी उनके लिए अलग है। यहाँ पे जो अलग अलग यहाँ पे पद रखे गए उसके अनुसार यहाँ पे योग्यता रखी गई है। तो आपके पास ये डिग्री है, जिस भी पद के लिए आपके पास डिग्री वो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे देख लो जूनियर अकाउंटेंट ऑफिसर के लिए यहाँ पे degree in commerce and तीन ईयर का एक्सपीरियंस होगा तभी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। सभी के लिए यहाँ पे अलग अलग यहाँ पे योग्यता और ये रखी गई है। आपके पास डिग्री है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब चलते हैं, बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस किस प्रकार से रखा गया है। NWDA भर्ती के लिए जो सिलेक्शन प्रोसेस है, सबसे पहले आपका रिटन एग्जाम है वो लिया जाएगा, फिर आपका स्किल टेस्ट है वो होगा, फिर आपके डॉक्यूमेंट्स है वो वेरिफिकेशन होंगी, फिर आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। तो इस प्रकार से रखा गया है NWDA भर्ती के लिए सिलेक्शन प्रोसेस। अगर आपकी भर्ती की जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ ही बेल आइकन को ऑन कर लेना ताकि जो भी न्यू भर्ती आती है उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके।